आप सब I hope आप सभी अच्छे होंगे। चलिए तो जो हिस्ट्री की हमारी क्लास चल रही है, ROJGAR WITH ANKIT की सामान्य ज्ञान की जो बुक आई हुई है, तो इसके हिस्ट्री में हम चैप्टर नंबर जो है आपका डिस्कस कर रहे हैं, कौन सा विदेशी कंपनियों का जो हमारे देश में आगमन है उस चैप्टर को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो डियर फ्रेंड्स, पहली क्लास आपने नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर पहली क्लास को देख सकते हैं, उसमें कंप्लीट हिस्ट्री आपको मिल जाएगा, टॉपिक वाइज आपके हैं, चैप्टर वाइज आपको मिल जाएगा। तो सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, पास के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। और अगर आपको जो है पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप को जो है ज्वाइन कर लेंगे वहाँ से जाकर। तो आज की क्लास जो है हमारी जो है इसके बचे हुए जो क्वेश्चन है आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस, आयर कूट के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना का पोर्टो नोवो में हैदर अली को हराया और मद्रास को बचाया था। सीपीओ 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स। तो यहाँ पर तारीख है जुलाई 1780, जुलाई जो है 1781, या जुलाई इकहत्तर या 1771 या फिर यहाँ पर 1761। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर बयालीस नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपका वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जुलाई 1761 में जो है यहाँ पर हुआ था। तो इसी के साथ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, बक्सर का युद्ध जो है किस वर्ष लड़ा गया था? सीपीओ 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि 1576 में, 1761 में, 1756 में, 1764 में। तो यहाँ पर तैंतालीस नंबर का जो आंसर होगा आपका 1761 में जो हमारा बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं हम। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 1784 में जो हुआ था वह ब्रिटिश जनरल के जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवा के युद्ध में हराया था। जेपीएससी प्री 2020 में पूछा गया है, captain Popham, sir आयकर Eyre Coote, sir Hector Munro या आपका जनरल गोडार्ड। तो चालीस नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस किसने हराया था? सर आयर कूट ने हराया था। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर चवालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं डिफरेंस यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी में अवध का सबसे पहला नवाब कौन था? सीडीएस 2021 में पूछा गया था। नवाब सफदरगंज, नवाब सादत अली खान, नवाब शुजाउद्दौला, नवाब फ़कीर खान। कौन था अठारहवीं शताब्दी में अवध का पहला जो है नवाब? तो चवालीस नंबर की बात करेंगे यहाँ पर तो कौन था? नवाब सादत अली खान। कौन था? सादत अली खान जो था अवध का जो है पहला नवाब था। इसी के साथ 45 नंबर क्वेश्चन पाते हैं, निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश पूर्व काल में अपने व्यापारी पोत सूरत बंदरगाह पर नहीं लाए थे? एनडीए 2020 में पूछा क्वेश्चन है, पुर्तगाली और अंग्रेज, रूसी और जर्मन, अंग्रेज और अरब या फ्रांसीसी और अरब। तो डियर फ्रेंड्स पैंतालीस नंबर का जो आंसर वो क्या हो जाएगा? रूसी और जर्मन थे जो अपने पोत जो है सूरत बंदरगाह पर नहीं लाए थे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
छियालीस नंबर क्वेश्चन में आपसे गया कि सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर आपको चुनने हैं। यूपी पीसीएस 2019 में पूछे गए क्वेश्चन है, इलाहाबाद की संधि क्या सत्रह सौ बयासी में हुई थी या मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी में हुई थी या सालबाई की संधि जो है सत्रह सौ उनासी में और सॉरी उनहत्तर में, या मद्रास की संधि आपको सत्रह सौ पैंसठ में। तो कौन सा कूट यहाँ पर बिल्कुल सही होगा? तो बात करेंगे यहाँ पर डिफरेंस कूट की हम, तो छियालीस नंबर का जो आंसर होगा आपका तो थर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कौन सा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ए का संबंध जो चार से बैठेगा, बी का दो से, और सी का आपको जो है एक से, और डी का थ्री से। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, इलाहाबाद की संधि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन है वो सही नहीं है। असिस्टेंट कमर्स जो आपका है दो हज़ार उन्नीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इस पर सत्रह सौ पैंसठ में हस्ताक्षरित किए गए थे। मुगल सम्राट ने एक फरमान के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा को दीवानी औपचारिक के रूप में अनुदत्त की। पचास लाख का भुगतान पर अवध इसके नवाब को लौटा दिया या बनारस और आसपास के क्षेत्र का अवध से अलग कर दिया था। कौन सा यहाँ पर जो गलत है आपको? तो सैंतालीस नंबर का आंसर होगा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। डी ऑप्शन में यहाँ यहाँ पर कहा गया कि बनारस और आसपास का क्षेत्र जो अवध से अलग कर शाह आलम द्वितीय को दे दिया गया था, तो ये बिल्कुल गलत है आपका। तो इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हम 48 नंबर पर। इनमें से किस युद्ध ने भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद की नींव रखी थी? आरआरबी एनटीपीसी 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। द्वितीय एंग्लो सिख युद्ध में, प्लासी का युद्ध, श्रीरंगपट्टनम की घेराबंदी या बक्सर का युद्ध। तो अड़तालीस नंबर की बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो यहाँ पर प्लासी का जो युद्ध है आपका वो ब्रिटिश उप उपनिवेशवाद की एक तरीके से नींव रखी गई थी प्लासी युद्ध में। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर आपसे कहता है हैदर अली ने अंग्रेजों के साथ मद्रास संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसमें दोनों उनके उभयनिष्ठ शत्रु रिक्त के विरुद्ध परस्पर मदद के लिए समर जो है सहमत सहमत हुए थे। एसएससी सीपीओ 2022 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है फ्रेंड्स, तो जिसमें आपसे बात की गई कि हैदर अली ने अंग्रेजों के साथ मद्रास संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसमें दोनों उनके अभिनिष्ठ शत्रु रिक्त के विरुद्ध परस्पर मदद करने के लिए सहमत हुए थे। डच, मुगल, पुर्तगाली या मराठा। तो 49 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस कौन आपका जो मराठा थे वो है आपके मराठा के विरुद्ध जो है परस्पर मदद के लिए सहमत हो गए थे। इसी के साथ पचास नंबर क्वेश्चन पर आता है, प्लासी की लड़ाई किस नदी के किनारे पर हुई थी या तट पर हुई थी? आरआरबी एनटीपीसी 2021 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो डियर फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि इसी चैनल पर सामान्य ज्ञान की जो बुक आई हुई है ROJGAR WITH ANKIT की, उसका जो है फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छे तरीके से रिवीजन जो आपको कराया जा रहा है। तो रिवीजन करने के लिए आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, पास के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। तो प्लासी की जो लड़ाई होती है किस नदी के तट पर हुई? भद्रा पर, भागीरथी पर या ब्रह्मपुत्र पर या ब्यास पर? तो 50 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंट, जो भागीरथी नदी है इसके किनारे पर प्लासी की लड़ाई हुई थी। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आते हैं इक्यावन नंबर क्वेश्चन पर, टीपू सुल्तान मस्जिद कहाँ स्थित है? आरआरबी एनटीपीसी 2021 में इस क्वेश्चन को पूछा गया था। क्या मैसूर में है, बंगलुरु में है, दिल्ली में है या कोलकाता में है? तो 51 का जो आंसर होगा डिफरेंस कहाँ पर है? कोलकाता में आपका ये है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बावन नंबर की बात करें, श्रीरंगपट्टनम में हुए चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में किसकी हत्या हुई थी? आरपीएफ कांस्टेबल 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन आपका। हैदर अली की, तिम्मर राजा बोडेयार प्रथम की, या तिरुमाला देवराय की, या टीपू सुल्तान की? तो बावन नंबर की जब हम बात करें डिफरेंट, तो किसकी मृत्यु हुई थी इसमें? चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। इसी के साथ 53 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं डिफरेंस। पुर्तगालियों द्वारा कालीकट से ले जाए जाने वाले कालीकट के सूती कपड़े यूरोप में आमतौर पर क्या कहलाते थे? एसएससी ने इसे 2019 में पूछा है। कैलको, कैलिको, कोटेक्स या इनमें से कोई नहीं। तो तिरपन नंबर का जो आंसर है डिफरेंस क्या कहलाते थे, उसे कैलिको के नाम से जानते थे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चौवन नंबर की बात करेंगे, पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट में स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। एसएससी 2019 में पूछा गया है। गैस्पर कोरिया, अल्बुकर्क, जमोरिन या डॉन अल्मीडा। तो यहाँ पर बात करेंगे चौवन नंबर की, तो डियर फ्रेंड्स जमोरिन किसके द्वारा स्वागत किया गया था? पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा जब कालीकट में आपका जो है स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम जमोरिन ने इनका स्वागत किया था। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। पचपन नंबर क्वेश्चन आता है, बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? बीपीएससी 2019 में पूछे हुए क्वेश्चन है, क्या डच करते थे, फ्रांसीसी, अंग्रेज या फिर पुर्तगाली? तो पचपन नंबर की जब हम बात करेंगे डिफरेंट, तो कौन करते थे? पुर्तगाली इसका उपयोग करते थे। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। छप्पन नंबर क्वेश्चन आता है आपका, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए? यूपी पीसीएस 2020 में पूछे हुए क्वेश्चन है। कहाँ पर? क्या आपका नागपट्टनम, चिनसुरा या मछलीपट्टनम में, या सूरत, भड़ौच या सोपान में, कोचीन, अहमदाबाद या पटना में, या उपरोक्त सभी में? तो छप्पन नंबर की जब बात करें डिफरेंट, तो कहाँ पर? नागपट्टनम, चिनसुरा में और यहाँ मछ-, मछलीपट्टनम में जो है इन्होंने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए थे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
सत्तावन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं डियर फ्रेंड्स, दक्षिण भारत के किस राजा ने वर्ष 1741 में कोलाचेन की लड़ाई में डच ईस्ट इंडिया कंपनी को परास्त किया था? यूपी ट्रिपल एस सी दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या वीरा पांड्या कटुम्बम, राजा राजा चोल ने, मार्तंड वर्मा ने, हैदर अली ने? तो सत्तावन नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? मार्तंड वर्मा ने जो है किसको डच जो ईस्ट इंडिया कंपनी को परास्त किया था। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएंगे। अट्ठावन नंबर की बात करेंगे हम, निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल भारत में पुर्तगालियों द्वारा लाई गई थी? एनडीए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि अफीम, कॉफ़ी, मिर्च या पान। तो अट्ठावन नंबर की जब बात करेंगे डिफरेंट, तो जो मिर्च की खेती है हमारे देश में वो किसके द्वारा? पुर्तगालियों द्वारा लाई गई थी। इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर उनसठ नंबर क्वेश्चन पर। अपने शासनकाल के दौरान अंग्रेज किसानों को मद्रास में रिक्त उगाने के लिए मजबूर कर रहे करते रहे। सीजीएल 2020 में पूछे हुए क्वेश्चन है, जूट उगाने को, चाय, चावल या गन्ना। तो उनसठ नंबर की जब बात करेंगे यहाँ पर हम, तो किसको? चावल उगाने के लिए ये लोग मजबूर करते थे अंग्रेज किसानों के लिए। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सिक्सटी नंबर पर आते हैं, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? बीपीएससी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। 1601 में, 1632 में, 1774 में, 1651 में। तो साठ नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंट 1632 में जो है इन्होंने अपनी फैक्ट्री जो पटना में स्थापित की थी। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर इकसठ पर आते हैं हम डियर फ्रेंड्स। भारत में अंग्रेजों द्वारा यात्रियों के लिए रेलवे की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? आरआरबी एनटीपीसी में 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या उन्नीस सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरपन में, तेरह सौ पचासी में या फिर पंद्रह सौ तिरासी में? इकसठ नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस अठारह सौ तिरपन में अंग्रेजों द्वारा हमारे देश में रेलवे की शुरुआत की गई थी। इसी के साथ बासठ नंबर क्वेश्चन आता है, वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में रिक्त की शुरू की गई थी। आरआरबी ग्रुप डी दो हज़ार इक्कीस में पूछे हुआ क्वेश्चन है, रैयतवाड़ी प्रथा, इजारेदारी प्रथा, महालवाड़ी बंदोबस्त या स्थायी बंदोबस्त। तो डियर फ्रेंड्स बासठ नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स स्थायी बंदोबस्त था वो सत्रह सौ तिरानवे बंगाल, बिहार और उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त की जो व्यवस्था शुरू की गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन आता है, रिक्त भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य था। इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, त्रावणकोर, मैसूर, ग्वालियर या हैदराबाद। तो तिरसठ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स हैदराबाद भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य था। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चौंसठ नंबर की बात करते हैं, मुर्शिद कुली खां खुद को बंगाल का नवाब घोषित कर दिया और अपनी राजधानी ढाका से हटाकर कहाँ कर दी थी? एसएससी ने 2021 में से पूछा है, गिरिया में, मुरादाबाद में, बक्सर में या आपका मुर्शिदाबाद में। चौंसठ नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स कहाँ लगा दी थी? तो यहाँ पर मुर्शिदाबाद इन्हें अपनी राजधानी बना दी थी ढाका से हटाकर। इसी के साथ डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
पैंसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अठारहवीं शताब्दी में मध्य इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल से निर्यातित प्रमुख उपयोगी पदार्थ क्या थे? आईएएस 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो डियर फ्रेंड्स, क्या अपरिष्कृत कपास, तिलहन, अफीम, चीनी, नमक, जस्ता और सीसा, तांबा, चांदी, सोना, मसाले और चाय, या फिर कपास, रेशम, नमक और अफीम। तो पैंसठ नंबर की बात करें डियर फ्रेंड, तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कपास और रेशम, नमक और अफीम जो थे आपके वो क्या थे? निर्यातित प्रमुख उपयोगी पदार्थ थे। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे यहाँ पर सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन पे पहुँचने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना। आपकी एक लाइक से हमें बहुत बड़ा ही मोटिवेशन मिलता है। तो आपके लिए हम जो आपके लिए सीरीज चला रहे हैं तो उसके लिए हमें मोटिवेशन मिलता है और हमको काम करने में आनंद मिलता है। तो डियर फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आपके लिए, आपके एग्जाम से पहले इस बुक का कंप्लीट रिवीजन करा दिया जाएगा। तो यहाँ पर सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे। यहाँ पर अपने शासनकाल के दौरान अंग्रेज किसानों को असम में रिक्त उगाने के लिए मजबूर करते थे। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है एसएससी सीजीएल 2021 में। जूट, चाय, गन्ना या गेहूँ। तो डियर फ्रेंड्स, जो अंग्रेज किसानों को कहाँ असम में, तो यहाँ पर बात करेंगे सिक्सटी सिक्स नंबर की, तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर सिक्सटी सिक्स नंबर की जब हम बात करेंगे यहाँ पर तो आंसर हो जाएगा डियर फ्रेंड्स बी, चाय उगाने के लिए मजबूर करते थे असम में अंग्रेज जो थे। सड़सठ नंबर की बात करेंगे, निम्न में से कौन सा नीला जल योजना ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित है? यूकेपीएसआई, यूकेपीएसआई 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। Francisco da Almeida, Albuquerque, Dupleix, Robert Clive. तो सड़सठ नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा जो है एक नीला जल वाटर ब्लू पॉलिसी से संबंधित है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर आता है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना कारखाना सबसे पहले कहाँ स्थापित किया था? एनडीए 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कालीकट, सूरत, पांडिचेरी, मसूलीपट्टनम, कहाँ पर जो है बनाया था? तो इकसठ नंबर, अड़सठ नंबर का जो होगा सूरत में सबसे पहले इन्होंने अपना कारखाना सबसे पहले लगाया था, जो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने। बात करेंगे यहाँ पर 69 नंबर क्वेश्चन की। मुगलों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी अधिकार, बंगाल, बिहार, उड़ीसा में राजस्व संग्रहण करने और दीवानी मामलों का निस्तारण करने का अधिकार किस वर्ष प्रदान किया था? आरआरबी एनटीपीसी 2021 में इस क्वेश्चन में पूछा गया था। क्या सत्रह सौ पैंसठ में, 1800 में या 1680 में या 1715 में? तो 69 नंबर का जो आंसर होगा आपका डियर फ्रेंड्स सत्रह सौ पैंसठ में इसकी अनुमति दी थी, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्तर नंबर की बात करेंगे, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? बीपीएससी प्री 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। बिहार, दक्षिण भारत, गुजरात या असम? तो सत्तर नंबर की जब हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स तो कहाँ? बिहार में।
अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था आपका बिहार। एक इकहत्तर नंबर की बात करेंगे, अंग्रेजों ने भारत में क्षेत्रों को प्रांतों में विभाजित किया। बंगाल, बॉम्बे और मद्रास जिन्हें कहा जाता था। आरआरबी ग्रुप डी 2018 में क्या कहा जाता था? बंगाल जो बॉम्बे और मद्रास को। और आरआरबी ग्रुप डी 2018 में क्वेश्चन में पूछा है, प्रेसिडेंसी, निर्वाचित क्षेत्र, परगना या फिर सेक्टर सर। तो यहाँ पर इकहत्तर नंबर की जब बात करें डिफरेंट तो क्या कहते थे? प्रेसिडेंसी इसको हम कहते थे। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? यूपीपीएससी जीआईसी 2021 में पूछा गया है क्वेश्चन। पुणे में, गोवा में, सूरत में या फिर पांडिचेरी में। तो 72 नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस कहाँ लगाई गई थी? सूरत में सर्वप्रथम लगाई गई थी। तो डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, फ्रांसीसी यात्री टेबर्नियर के अनुसार सत्रहवीं शताब्दी के दौरान वाराणसी के अधिकतम मकान किसके बने बनाए जाते थे? तो डिफरेंस यहाँ पर जो वाराणसी के अधिकतर मकान वो किसमें बनाए जाते थे? तो एनडीए 2022 में पूछा गया है। ईंट और मिट्टी के, पत्थर और आपका जो है पत्थर और आपका छाजन के, और यहाँ पर आप बात करेंगे जिसे हम फूस कहते हैं, काठ और पत्थर के, ये ईंट और पत्थर की। तो तिहत्तर नंबर का जो आंसर वो डिफरेंट किसके? ईंट और मिट्टी के बनाए जाते थे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज है? एसएससी 2021 में पूछे हुए क्वेश्चन है। Elizabeth, Bengal, Mayflower, Red Dragon. तो सेवेंटी फोर का जो आंसर है डिफरेंस, जो रेड ड्रैगन है आपका, वो भारत आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज है। कौन सा? Red Dragon. Seventy five number question पर आते हैं हम। रिक्त को प्रारंभिक तौर पर ईस्ट इंडिया, ईस्ट इंडीज के साथ व्यापार करने के लिए गठित किया गया था, लेकिन अंत में यह मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप और चीन के साथ व्यापार तक ही सीमित हो गया था। सीजीएल 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। English India Company, London India Company, East India Company, British India Company. तो 75 नंबर का जो आंसर वो डिफरेंस क्या हो जाएगा? East India Company. तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आते हैं सिक्स सेवेंटी सिक्स नंबर पर। अरब व्यापारियों ने लाल सागर और भूमध्य बंदरगाहों के माध्यम से भारतीय वस्तुओं को देशों में भेजा। तो यहाँ पर सीजीएल 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन भेजा, यूरोपीय भेजा, अमेरिकन भेजा, अफ्रीकी देशों में, कौन से देशों में भेजा था? तो सेवेंटी सिक्स नंबर का जो आंसर वो डिफरेंस, यूरोपीय देशों में इन्होंने जो है भारतीय वस्तुओं को भेजा था लाल सागर भूमध्य बंदरगाहों के माध्यम से। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
सेवेंटी सेवन नंबर आता है, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम है। तो एसएससी ने दो हज़ार उन्नीस में पूछा है, Fort Saint David, Fort Saint Andrew, Fort William या फोर्ट विक्टोरिया। तो सेवेंटी सेवन का जो आंसर होगा डिफरेंस, फोर्ट विलियम जो है कलकत्ता में बनाया हुआ एक जो है अंग्रेजों द्वारा दुर्ग है जिसका नाम फोर्ट विलियम है आपका। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महान पुर्तगाली गवर्नर थे। एसएससी ने 2021 में पूछा है, अल्मीडा, अल्बुकर्क, फ्रांसीसी ड्रेक, वास्को डी गामा, कौन थे नींव रखने वाले महान पुर्तगाली गवर्नर? तो सेवेंटी एट नंबर का जो आंसर है डिफरेंस अल्बुकर्क थे आपके, कौन? अल्बुकर्क। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आता है, हैदराबाद राज्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है आपका। सत्रह सौ बाईस में, सत्रह सौ चौबीस में, सत्रह सौ पच्चीस में या आपका सत्रह सौ तीस में। तो सेवेंटी नाइन नंबर की जब बात करें डिफरेंट तो सत्रह सौ चौबीस में जो है यहाँ पर स्थापना की गई थी हैदराबाद हैदराबाद की राज्य की। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। एट्टी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं यहाँ पर, स्वतंत्र कर्नाटक राज्य की स्थापना सत्रह सौ बीस में किसने की थी? एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है आपका। सादतुल्ला खान ने, आदिल शाह ने, आसफ जहाँ ने, हुसैन शाह ने। तो अस्सी नंबर की बात करेंगे डिफरेंट तो सादतुल्ला खान ने जो है स्वतंत्र कर्नाटक राज्य की जो स्थापना सत्रह सौ बीस में की थी। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इक्यासी नंबर पर आते हैं, हैदर अली ने सत्रह सौ पचपन में किस स्थान पर एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना फ्रांसीसियों की सहायता से की थी? एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। डिंडीगुल में, मैसूर में, श्रीरंगपट्टनम में या हुबली में? एट्टी वन का जो आंसर है डिंडीगुल में इसकी स्थापना की थी। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम ग्रुप पर लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ग्रुप को ज्वाइन कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में ट्वेल्थ चैप्टर के साथ। ट्वेल्थ चैप्टर का नाम मैं बता दूं आपको, ब्रिटिश शासन में अर्थव्यवस्था और विभिन्न आंदोलन जो हमारे हुए थे उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपको हम रिवीजन कराएंगे। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।